हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है Franck-Hertz experiment. जैसे कि हमने बोर मॉडल में पढ़ा था कि वहाँ पे एक पोस्टुलेट था कि जो एनर्जी स्टेट है वो क्या है, क्वांटाइज्ड है, है ना। तो उसका कोई वो जो पोस्टुलेट वहाँ पे थे वो ओनली एडहोक बेसिस पे थे, उनका कोई एक्सपेरिमेंटल एक्सप्लेनेशन नहीं था। तो जो ये experiment है, this is direct evidence for quantized nature of energy state in atom, है ना। तो जो एटम में एनर्जी स्टेट होते हैं वो क्वांटाइज्ड होते हैं, उसका ये experiment एविडेंस है। कैसे परफॉर्म करते हैं इस experiment को, ये देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे आ, इसका experimental setup मैंने यहाँ पे दिखाया है। हेयर this is filament, जिसको आपने लो टेंशन बैटरी से कनेक्ट कर दिया है ताकि ये हीटअप होगी। तो थर्मोआयनिक एमिशन की वजह से यहाँ से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे, ठीक है। इस setup को आपने एक ट्यूब में रखा है, this is vacuum tube. यहाँ पे ओपनिंग है, इस ओपनिंग से आप यहाँ पे वैक्यूम क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इस ट्यूब के अंदर आपने mercury vapor को रखा है, ठीक है, mercury vapor फॉर्म है। एक चीज़ यहाँ पे नोट कर सकते हैं कि जो मरकरी का साइज़ है कंपेरेबल टू इलेक्ट्रॉन बहुत लार्ज है, नियर अबाउट 400 के, है ना, इतने टाइम्स जो है वो लार्जर है, आ, उसका जो साइज़ है वो इतने टाइम्स लार्जर है कंपेयर कंपेरेबल टू इलेक्ट्रॉन, ठीक है। इसकी जो कंसंट्रेशन यहाँ पे बहुत लो है। नेक्स्ट यहाँ पे हमने लगा दिया एक परफोरेटेड ग्रिड, और इस ग्रिड को इसके कंपैरिजन में हमने हाई पोटेंशियल पे रखा है because electron are negative charge particle. जैसे ही वो यहाँ से इजेक्ट होंगे, यहाँ पे जो पोटेंशियल है वो हाई है, तो वो क्या करेगा, उनको एक्सेलरेट करेगा, अपनी तरफ खींचेगा, ठीक है। आगे आपने एक anode लगाई है which is collector. Collector क्यों कहा है इसको, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन फाइनली आगे कलेक्ट होंगे, ठीक है। इस anode को आपने इस ग्रिड के कंपैरिजन में नेगेटिव पोटेंशियल पे रखा है। क्यों रखा है, ताकि जो लो एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन हैं उनको यहाँ तक पहुँचने में वो रोक सके। तो यहाँ पे हमने पोटेंशियल लगाया रिटार्डिंग पोटेंशियल, ताकि लो एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पे ना पहुँचे और फाइनल जो करंट हमारे पास आता है आ रहा है उसमें लो एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन ना हो, ठीक है। इलेक्ट्रॉन और जो मरकरी एटम यहाँ पे प्रेजेंट है उनके बीच में जो कोलिजन होगा वो इलास्टिक होगा। इलास्टिक कोलिजन से यहाँ पे इन द सेंस आप समझ सकते हैं कि जब इलेक्ट्रॉन आ, किसी वेलोसिटी के साथ मरकरी एटम से टकराएगा तो वो सिर्फ अपनी डायरेक्शन चेंज करेगा, उसकी वेलोसिटी चेंज नहीं होगी, ठीक है। अब जब हमने इस experiment को परफॉर्म किया तो यहाँ पे तीन तरह के पोटेंशियल हैं। वी एफ फंडम सॉरी फिलामेंट पोटेंशियल हो गया कि आपको इसको हीटअप कर रहे हैं। अब जितना ज़्यादा हीटअप होगा उतना ही इलेक्ट्रॉन यहाँ से इजेक्ट होंगे उतने ही, है ना। अगर आप इसको बहुत ही लो रख लें तो अगर इतना लो रखें कि इलेक्ट्रॉन का जो वर्क फंक्शन है उसको इजेक्ट होने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए उतनी भी इलेक्ट्रॉन को नहीं मिल रही, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं होंगे, ठीक है। तो इसका भी रोल है कि ये आपका सफिशिएंट होना चाहिए, कि इतना सफिशिएंट होना चाहिए कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो सके। नेक्स्ट है आपका एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल, जो कि आपने ग्रिड को दिया है। Grid is at high potential, ताकि क्या करे वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज है, ये क्या करेगा उनको एक्सेलरेट करेगा, और अगर इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट होंगे तो उनकी एनर्जी बढ़ेगी, वेलोसिटी बढ़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट is retarding potential, जिसको आपने कलेक्टर से कनेक्ट किया है। कलेक्टर को आपने ग्रिड के कंपैरिजन में लो पोटेंशियल पे रखा है ताकि लो एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन यहाँ तक ना पहुँचे, ठीक है। अब देखिए इस experiment का जो रिजल्ट हमने देखा वो कुछ इस तरह से देखा कि आपको इनिशियली करंट वर्सेस हम anode पोटेंशियल की बात कर रहे हैं। इनिशियली करंट इंक्रीज कर रहे हैं, एक मैक्सिमम तक पहुंचा, फिर डिप आ गया, फिर इंक्रीज कर रहा है, मैक्सिमम पहुंचे, डिप आ गया एंड सो, ठीक है। ये दो तरह की कर्व मैंने यहाँ पे दिखाई हैं, ये किस तरह से हैं। This is the curve. If we fix this retarding potential को हमने फिक्स रखा है और हम क्या कर रहे हैं, anode पोटेंशियल को इंक्रीज कर रहे हैं। अगर यहाँ पे मैं लिखूँ V F one, V F two, V F three, V F four and this yellow line show V F five, ठीक है। जो फिलामेंट पोटेंशियल है उसको आप ग्रेजुअली डिक्रीज कर रहे हैं, है ना। यहाँ पे बिल्कुल भी आपको पीक नज़र नहीं आ रही है, इसका क्या मतलब है, यहाँ पे आपने फिलामेंट को इतनी एनर्जी नहीं दी कि थर्मोआयनिक एमिशन हो उसके, ठीक है। जैसे जैसे फिलामेंट पोटेंशियल बढ़ेगा वैसे वैसे पीक की हाइट बढ़ रही है, है ना। इसको मैं बाद में एक्सप्लेन करूँगी कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो यहाँ पे रिटार्डिंग पोटेंशियल को फिक्स रखा है हमने, anode पोटेंशियल के साथ पीक को देखा है और साथ में हम क्या कर रहे हैं, फिलामेंट पोटेंशियल को भी वेरी कर रहे हैं। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इस केस में आप अगर फिलामेंट पोटेंशियल को फिक्स रखो तो इनिशियली मान लो एक वी ए को आप इंक्रीज कर रहे हैं anode पोटेंशियल को, इनिशियली आपको सिर्फ एक पीक दिख रही है, ठीक है। फिर आपने थोड़ा सा और वी ए को इंक्रीज़ किया, फिर आपको दो पीक दिख रही हैं, फिर थोड़ा और इंक्रीज़ किया, फिर तीन पीक दिख रही हैं आपको, फिर थोड़ा और इंक्रीज़ किया तो आपको फोर पीक विजिबल हो रही है। तो जैसे जैसे वी ए इंक्रीज हो रहा है वैसे वैसे नंबर ऑफ पीक इंक्रीज हो रहा है, है ना। या फिर अपोजिट सेंस में देखें, जैसे जैसे वी ए डिक्रीज होगा नंबर ऑफ पीक्स जो हैं आपके क्या होते जाएंगे, डिक्रीज होते जाएंगे। तो ये दो तरह की ऑब्जर्वेशन हमने वहाँ पे देखी। क्या रीज़न है इनके पीछे, ऐसा क्यों हो रहा है? फर्स्टली तो पीक ही क्यों दिख रही हैं, अगर दिख रही हैं तो ऐसा क्यों हो रहा है कि आपको जब आप वी ए इंक्रीज़ कर रहे हैं तो नंबर ऑफ पीक्स इंक्रीज़ हो रहे हैं, जब आप वी एफ को डिक्रीज़ कर रहे हैं तो जो इंटेंसिटी है करंट की वो क्या हो रही है, या फिर कहें जो करंट की करंट जो है पीक की जो हाइट है वो क्या हो रही है, ग्रेजुअली डिक्रीज़ कर रही है, ठीक है। तो देखिए <coughs> एक अगर हम सिंपली देखें, हमने यहाँ पे potential versus current graph draw किया, ठीक है। जैसे ये पोटेंशियल बढ़ेगा, anode पोटेंशियल बढ़ेगा, ये ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। अगर यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन पहुँच रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन कलेक्ट हो रहे हैं, electron number of electron collect ज़्यादा हो रहे हैं, तो यहाँ इन इलेक्ट्रॉन की वजह से जो करंट प्रोड्यूस हो रहा है वो भी क्या होगा, इंक्रीज करेगा। यानी जैसे पोटेंशियल बढ़ाया हमारा करंट भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। यहाँ तक समझ आता है, अचानक से डिप कैसे आ गया, है ना। ये जो डिप है इसके पीछे क्या रीज़न है, और दूसरा कि ये डिप इसी शेप में हमें क्यों ऑब्जर्व हो रहा है। देखिए मान लें कि डिप ऑब्जर्व हो रहा है तो ये तो सिंपल सा रीज़न है इस ग्राफ को समझने के पीछे कि अगर आप वी एफ को इंक्रीज़ करेंगे तो यहाँ से नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा इजेक्ट होंगे, है ना। जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे उतने ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन यहाँ कलेक्ट होंगे, है ना। और जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन यहाँ कलेक्ट होंगे उतना ही करंट हमें मिलेगा। मान लो पीक मिल रही है हमें, ये हम मान के चल रहे हैं कि पैटर्न ऐसा ऑब्जर्व हो रहा है। अब देखिए ये सबसे लोएस्ट वी एफ है, हमने यहाँ पे बहुत ही स्मॉल अमाउंट में दिया है, इतना स्मॉल कि वो जो एनर्जी है वो इतनी भी नहीं है कि इलेक्ट्रॉन के वर्क फंक्शन के कंपेरेबल हो। तो यहाँ से कोई इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं हुआ, यहाँ से कोई इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं हुआ तो यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन पहुँचा नहीं, कोई इलेक्ट्रॉन नहीं पहुँचा तो करंट नहीं आएगा, है ना। फिर हमने थोड़ी सी वैल्यू वी एफ की इंक्रीज कर दी, कि यहाँ से कुछ इलेक्ट्रॉन निकलना शुरू हो गए, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम है, कम ही पहुँचेंगे, तो पीक की जो हाइट है वो भी क्या है, स्मॉल है। जैसे जैसे आप वी एफ को इंक्रीज़ करेंगे वैसे वैसे जो थर्मोआयनिक एमिशन है इलेक्ट्रॉन का वो इंक्रीज़ होता जाएगा और उसी प्रोपोर्शन में यहाँ पे जो है कलेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन भी इंक्रीज़ होता जाएगा और उसी प्रोपोर्शन में करंट भी आपका इंक्रीज होता जाएगा। तो एक ग्रेजुअली जो पीक की हाइट है वो इंक्रीज़ करिए, ये आपको समझ आ गया होगा ग्राफ। अब इस पे आते हैं, देखिए हमें पीक क्यों ऑब्जर्व हो रही है। एक्चुअल में क्या होता है कि ये हमारा हो गया मरकरी एटम, ठीक है, इलेक्ट्रॉन यहाँ से चला, आगे लगा हुआ है ग्रिड, ठीक है। जो ये इलेक्ट्रॉन है उसकी इनिशियली कुछ वेलोसिटी थी, उस वेलोसिटी से वो चल रहा है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, ग्रेजुअली पोटेंशियल को इंक्रीज कर रहे हैं ना, पोटेंशियल को इंक्रीज कर रहे हैं, तो ज़्यादा एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल वहाँ पे लग रहा है, तो इसकी एनर्जी क्या करेगी, इंक्रीज होगी, एनर्जी इंक्रीज होगी। तो यहाँ पे एक सिचुएशन ऐसी आती है कि जब ये एक्सेलरेट करके हम इतना पोटेंशियल यहाँ पे अप्लाई कर दें विच इज़ 4.9 वोल्ट, तो जो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी होगी वो क्या होती है, चार्ज इनटू पोटेंशियल। चार्ज क्या है, ई है, और पोटेंशियल हमने कर दिया 4.9 वोल्ट, तो एनर्जी कितनी आ गई, 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जब इलेक्ट्रॉन की एनर्जी 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाती है तब क्या होता है, यहाँ पे जो मरकरी एटम है उसमें energy level discrete energy level होते हैं और फर्स्ट ग्राउंड स्टेट और फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के बीच में जो एनर्जी गैप होता है वो कितना होता है, 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जैसे ही इस इलेक्ट्रॉन की जो थर्मोआयनिक एमिशन से इलेक्ट्रॉन निकला है उसकी एनर्जी 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है, वो किसी मरकरी एटम से कोलाइड करता है तो ये अपनी एनर्जी किसको दे देता है, उन इलेक्ट्रॉन को दे देता है जो उस मरकरी एटम में ग्राउंड स्टेट में पड़े हैं, और वो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, एक्साइट होके एक्साइटेड स्टेट में चले जाएंगे। अब इलेक्ट्रॉन के पास कोई एनर्जी नहीं है, इलेक्ट्रॉन के पास कोई एनर्जी नहीं है तो वो कलेक्टर तक पहुंचेगा ही नहीं, कलेक्टर तक नहीं पहुंचेगा तो 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आने के बाद एकदम से डीप आ जाएगा, है ना। डीप का मतलब एकदम से करंट जो है कम हो जाएगा। अगेन जैसे इसने यहाँ पे अपनी एनर्जी लूज़ की, ये इलेक्ट्रॉन फिर से, क्योंकि हम फिर से क्या कर रहे हैं, फिर से आप पोटेंशियल को इंक्रीज़ कर रहे हैं, फिर से इस इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी है वो इंक्रीज हो, होना शुरू हो जाएगी। फिर से इसके पास 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट जब एनर्जी आ जाएगी, मान लो फिर से वो किसी मरकरी एटम से टकराता है और उसको वो क्या कर देता है, एनर्जी अपनी रिलीज कर देता है। फिर से उस मरकरी एटम के जो इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट में पड़े हैं वो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में चले जाएंगे। इस इलेक्ट्रॉन के पास फिर से एनर्जी क्या होगी, कम होगी। तो अचानक से आफ्टर 4.9 प्लस 4.9 किया ना, इनिशियली 4.9 हुआ, लूज कर दिया एनर्जी, फिर से 4.9 हुआ, तो टोटल हमने पोटेंशियल कितना अप्लाई कर दिया, 9.8 वोल्ट। लेकिन वो अगेन किसको एक्साइट कर रहे हैं, ग्राउंड स्टेट के इलेक्ट्रॉन को ही एक्साइट कर रहा है। ऐसा नहीं है कि सेकंड पीक जो है ये डिनोट करिए कि ग्राउंड स्टेट से वो सेकंड एक्साइटेड स्टेट में चले गए, नहीं, ये सभी पीक्स जो हैं they correspond to the transition from ground state to first excited state. 4.9 electron volt पे पहला ट्रांजिशन होगा, ठीक है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ने अपनी सारी एनर्जी लूज कर दी, फिर से एक्सेलरेट होना शुरू किया, यहाँ पे आके फिर से उसकी 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी होगी, फिर से अब वो अपनी एनर्जी मरकरी को दे देगा, सारी एनर्जी लूज कर दी, फिर से एक्सेलरेट होना शुरू हुआ, यहाँ पे आके फिर से उसकी एनर्जी कितनी होगी, 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और फिर से उसने क्या किया, अपनी सारी एनर्जी जो है मरकरी को दे दी, फिर एक्सेलरेट होना शुरू किया, यहाँ तक पहुँचा, फिर एनर्जी अपनी क्या दे दी, मरकरी को दे दी, है ना। अब ये ठीक है, ये समझ आ गया कि एकदम से पीक आई 4.9 पे, अचानक से डिप आ गया, फिर पीक आ रही है आफ्टर अगेन आफ्टर, देखिए ये जो गैप होगा इनमें वो कितना होगा, 4.9 वोल्ट। अगेन जो ये गैप होगा इस पीक में और इस पीक में, ये भी कितना होगा, 4.9 वोल्ट, और ये जो गैप होगा ये भी कितना होगा, 4.9 वोल्ट, ठीक है। ठीक है, डीप समझ आ गई। अब ये डीप जो आ रही है, अगर हम जनरल सेंस में देखें तो ये कुछ इस तरह की आनी चाहिए थी। अगर हम ग्राफिकली इसको रिप्रेजेंट करते हैं, वी ए इधर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे आप करंट को नोट कर रहे हैं, इनिशियली वी ए इंक्रीज हुआ, करंट इंक्रीज हो गया, यहाँ पे हम पहुँचे 4.9 वोल्ट पे। जैसे ही 4.9 वोल्ट पे पहुँचे, सारी एनर्जी उसने लूज कर दी और वो अचानक से डिप आ गई, है ना, जीरो करंट, कोई इलेक्ट्रॉन पहुंच नहीं रहा। फिर इंक्रीज होना शुरू हो गया, इंक्रीज हुआ, फिर से पहुंच गए, अगेन 4.9 ऐड हो गया इसमें, तो 9.8 वोल्ट पे अचानक से फिर से डिप आ गया, फिर होना शुरू हो गया, फिर से डिप आ गया एंड सो ऑन। तो आपको पिक्स इस तरह की मिलनी चाहिए थी, जबकि यहाँ पे क्या है, ग्रेजुअली ये डिक्रीज कर रही हैं। ऐसा क्यों हो रहा है?
इसके पीछे क्या रीज़न है? एक नॉर्मल सेंस में हम ये समझ सकते हैं कि यहाँ पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहे हैं और जो मरकरी की कंसंट्रेशन हमने रखी है यहाँ पे लो रखी है, तो जो ये इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहे हैं तो इनमें से ऐसा इलेक्ट्रॉन भी होगा कि वो किसी मरकरी एटम के साथ कोलाइड ही ना करे, है ना। अगर वो कोलाइड नहीं कर रहे हैं तो वो क्या कर रहे हैं, कलेक्टर तक पहुँच रहा है। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि 4.9 वोल्ट होते ही सभी के सभी इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी लूज़ कर देंगे, ऐसा नहीं होगा। जो इलेक्ट्रॉन मरकरी के साथ कोलाइड करेगा सिर्फ उन, उसी की एनर्जी लूज़ होगी, है ना। तो एक डीप आता है ना, बिल्कुल ज़ीरो नहीं होता है, ये जो करंट है एकदम से ज़ीरो नहीं होता है, फिर से इंक्रीज हो गया, इस तरह से ज़ीरो नहीं होता है। ये तो एक जनरल सेंस होगी कि इस तरह से आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे <clears throat> ज़रूरी नहीं कि हर इलेक्ट्रॉन मरकरी से कोलाइड हो रहा है। इसके पीछे सेकंड रीज़न आप समझ सकते हैं, एटॉमिक स्टैटिकल मैकेनिक्स में भी हमने देखा था कि जो एनर्जी लेवल होते हैं वो शार्पली डिफाइन नहीं होते, है ना। ये जो एनर्जी लेवल होते हैं they are spread out in a region, है ना, ये स्प्रेड आउट हैं। अगेन जो नेक्स्ट एक्साइटेड स्टेट है वो भी स्प्रेड आउट है। तो यहाँ पे आप ये नहीं कह सकते कि इस रीजन में कुछ डेल्टा ई एनर्जी होगी, है ना। एग्जैक्टली आप ये नहीं कह सकते कि ये जो एनर्जी गैप है वो 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही है, है ना। तो वो मीन वैल्यू है। तो ये इलेक्ट्रॉन जो एनर्जी लेवल है वो स्प्रेड आउट होते हैं, तो ये भी एक रीज़न हो सकता है कि सभी के सभी इलेक्ट्रॉन जो हैं एग्जैक्टली 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पे अपनी एनर्जी जो है लूज नहीं करते। और क्या रीज़न हो सकते हैं, जो बहुत ही परफेक्ट रीज़न है इस कर्व को एक्सप्लेन करने का वो है, देखिए जो काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन की यहाँ पे है वो क्या है, हाफ एम we square, और वो किसके इक्वल हो रही है, चार्ज इंटू पोटेंशियल। ये रिलेशन जो है अब यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उन सभी की वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी सेम हो, है ना। Boltzmann, Maxwell Boltzmann velocity distribution आपने सबने पढ़ा हुआ है। तो according to Maxwell Boltzmann energy distribution जो वेलोसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन आता है या स्पीड का जो डिस्ट्रीब्यूशन आता है वो इस तरह की कर्व आती है, है ना, गॉसियन शेप आती है। और this is some V naught because this is precise value, किसी वोल्टेज, परफेक्ट वोल्टेज पे आप बात कर रहे हैं। Charge on electron is precise, mass of electron is precise, velocity should be precise. But ऐसा नहीं है क्योंकि ये किसकी बात कर रहे हैं, मीन वेलोसिटी की बात करें तो वेलोसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन या स्पीड का डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से होता है। इस वजह से जो यहाँ पे कर्व आ रही है वो इस तरह की आ रही है, क्योंकि सभी इलेक्ट्रॉन जो इस फिलामेंट से एमिट हो रहे हैं वो सेम वेलोसिटी के साथ नहीं हो रहे हैं। किसी की वेलोसिटी कम है, किसी की मैक्सिमम है, अगेन किसी की लेस वेलोसिटी है। तो इस वजह से जो आपको ये शेप मिल रही है वो इस शेप का बिल्कुल एग्जैक्ट रेप्लिका आपको मिल रहा है। This is Gaussian shape. अब आपको ये समझ आ गया होगा कि पीक क्यों ऑब्जर्व हो रही हैं। अब पीक होने का मतलब क्या है कि मरकरी के अंदर जो एनर्जी लेवल है वो क्वांटाइज्ड है और फर्स्ट टू लेवल के बीच में जो एनर्जी सेपरेशन वो कितना है, 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ऐसा नहीं है कि हमें ये ट्रांजिशन ऑब्जर्व ही नहीं होगी, हो सकता है कि आप पोटेंशियल को कंटिन्यूसली इंक्रीज करते जा रहे हैं और इलेक्ट्रॉन प्रोबेबिलिटी के इलेक्ट्रॉन किसी भी मरकरी एटम से कोलाइड नहीं किया है, तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी रहती है कि इलेक्ट्रॉन की एनर्जी इतनी हो जाए कि वो इस एनर्जी गैप के इक्वल हो। अगर इतनी एनर्जी वो अटेन कर लेता है तो फिर ट्रांजिशन जो है ground to second excited state हो जाएगी। ये भी पॉसिबल है, पर यहाँ पे जो ये पीक्स हैं सभी के सभी वो किसको डिनोट कर रही हैं, they are denoting transition from ground state to first excited state. अब यहाँ पे ट्रांजिशन हो गई, एक्साइटेड स्टेट में पहुँच गया, वो वापस भी आएगा, है ना। तो इसी experiment को आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। बजाय करंट नोट करने के हम वेवलेंथ नोट कर सकते हैं। किस चीज़ की वेवलेंथ, जो ये इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ है वो जब डी एक्साइट होगा तो वहाँ से इतने एनर्जी गैप के, ये यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हुए यहाँ पे था आपका ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके एक्साइटेड स्टेट में चला गया। जब वो वापस डी एक्साइट होगा तो इस एनर्जी गैप के इक्विवेलेंट फोटोन रिलीज करेगा। हमने इस फोटोन की एनर्जी को नोट करना है या फिर कहें इस फोटोन की जो वेवलेंथ है उसको नोट करना है। और जब हमने ऐसा किया तो इस फोटोन की वेवलेंथ जो आई वो थी 2536 एंगस्ट्रॉम, और जब आप इसके इसके कोरस्पॉन्डिंग एनर्जी देखिए तो वो एग्जैक्ट कितनी आ रही है, 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इस वे से भी आप कह सकते हैं, अगर आप करंट ना नोट करके जो एमिशन स्पेक्ट्रा है उस स्पेक्ट्रा में वेवलेंथ को नोट करें तो आपको बहुत ही स्ट्रॉन्ग लाइन अपीयर होगी एट this wavelength, और इस वेवलेंथ के कॉरस्पॉन्डिंग जो एनर्जी होगी वो कितनी होगी, 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आप कह सकते हैं कि जो मरकरी एटम है उसके अंदर एनर्जी लेवल क्या है, क्वांटाइज्ड हैं, जो कि बोर ने अपने पोस्टुलेट में कहा था। तो this is the Experimental evidence for quantized nature of energy state in atom. और इस experiment के लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला in I think in 1925, है ना। 1925 में Frank एंड Hertz को इस experiment के लिए नोबेल प्राइज़ मिला। Thank you.